सिता राम बेर्वा असिस्टेंट प्रोफेसर गाउर्मेंट पीजी कोलेज बारा राज़तान बीएसी फस्ट टियर सब्जेट जूलोजी पेपर फस्ट चात्रो ओर्लाइन क्लासिज में आपका स्वागत है चात्रो ओर्जम आपके सामने प्रुडू नीरिया ग्रनुलोसा इसे भारती पुसुद जोग करते हैं उसकी एक्स्टरनल इस्ट्रेक्चर के बारे में अध्यन करेंगे इस्टरनल इस्ट्रेक्चर में जो इस डायग्राम दिखाया गया है यह एक इस्टरनल इस्ट्रेक्चर का डायग्राम है जिसमें जोंके निच्ची 33 खंड होते हैं और 33 कंड को इसमें डिवाइड कर रखा है यह वाला डोर्सल साइड का डायग्राम है और भी वाला वेंटल पॉर्सन का डायग्राम है अधर सत्रेक्चर यह वाले डायग्राम में देखिए एक से लेकर 26 तक के सेग्मेंट दे रहे हैं और लास्ट में जो आधा जिए लेकर लास्ट वाला जो पॉर्स्टियर सकर में एक कनवाट हो जाता है कि वह दिखाया गया है कि आज भी दिखाई गई यह एंटायर पॉर्सन पर यह उसे परकार से जब दूसरे वाले डायग्राम में देखते हैं तो वेंटरल वाले पॉर्षन पर को शकर सांव दिखाई देखा है और सत्र विए ई когда वोई नफ। डिया पिकेत दिखाई रेकेस में को errors इसमें इंटरा पार्चर दिकाया गया हίज दाशे से कंड में यारे बीच में से प्रत में जिर इंटरा पार्चक कुछ अुई हमाउत शकर दिखाया गया है एंट्रे सकर और प्रोश्टों में जो पहला वाला सेग्मेंट हमाउत वाला यह सभी दिखाये गये हैं कि देखे सेग्मेंटेशन के उतलब होता है खंडों में वाजित होना जोंक का सरीर हमने पिछले डेज पर बताये था आपको कि जोंक के निच्चे 33 स्खंड होते हैं 33 सेग्मेंट होते हैं कि जिनको मेटामियर्स करते हैं या सॉमाइट्स करते हैं पहले दो तान तिम साथ कंडों चोड़कर सेज्ट कंडों में से परते एक कंड फेसे अनेक रिंगों में उप्रिवाजत होते हैं प्रारूपं कि घटिपिकल सेग्मेंट में पांच रिंगों टेंटों कि वे सेग्मेंट टर्भष कंडों में से पांच होते हैं वह व्या igler को आजाता है तता जननकाल प्रोडॉक्शन टाइम आने पर नवी दसी और ग्यार्य कंट पर एक इस्ताइक क्लाइटेलम का निर्मान पूझ जाता है नेश्ट गराई रिसेप्टर चोप के अंदर भी गराई यंग पाई जाते हैं जो डिफरेंट टाइप के स्टिमूलस को रिसेप्ट करने वाले ओर्गांस रिसेप्टर ओर्गांस क्यालाते हैं यह जोंक के पार्तिक छल्ले की सतर महिन अनुलम खांचो दुवारा दर आयताकार छेतर में विवाजित होती है पार्तिक आयताकार छेतर उसे एक अती छोटा और उब्रावा सेंसरी पेपला होता है जिसे एनुला रिसेप्टर कहते हैं पार्तिक ड्रिंग की प्रश्ट और अधर सतर पर लगबग अठारा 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 एनुला रिसेप्टर होते हैं यह डाइग्राम दिखाया गया है सेग्मेंटेशन का इससे पहले रायों के अलावा पार्तिक खंड के पर्तिक ड्रिंग की उपरी सतर पर फोर पीयर तता वेंटल सतर पर थिरी पीयर सेग्मेंटर रिसेप्टर पाए जाती है जो बड़ी-बड़ी सेंसरी पेपिला भी होती है पर्तिक के पर्तिक के पर्तिक के पहले रिंग की प्रस्थता पर एक जोड़ी आइच होती है और इन सेग्मेंटों को उक्कुलर सेग्मेंट करते हैं कि पहले पांच कंडों में आइच पाए जाती है और पांच तो जोड़ी नेतर जोंक के अगले सिरे पर एक अर्दवर्ता का ब्लेक स्पोर्ट की तरह दिखाई पढ़ते हैं कि इसके बाद में ने सकर आते हैं चूसक करते हैं यह सरीर के परते सिर्फ पर एक कोकली पेसेज संरचना होती है जिसे चूसक के सकर करते हैं जिसे एनिमल से चिपकता है और सक्किंग करता है ग्राइओ को प्रक्ट करता सरीर के मद्यवाग का एक सेग्मेंट इसमें एवाला दोट वाला दिखाए गया और वी वाला वेंटर पॉर्शन को दिखाया गया है और यह कंप्लिट टिपिकल सेग्मेंट होता है कि पांत-पांत रिंग वाला है यह वाले में देखिए डॉर्स साइड में मीडियन डॉर्सल दिखाया गया है इनर लेटरल दिखाया गया है आउटर लेटरल, मार्जिनल और सेगमेंटल रिसेप्टर और यह एनुलर रिसेप्टर जो परते गरिंग में अठार अठारा जोड़ी होती है इसे पकार लोंकिटूड लिंकल्स नीचे दिखाया गयी है बी वाले में भी पात थिखाया गयी है चल्ले और इसे में भी सेगमेंट रिसेप्टर अनुलर रिसेप्टर इंटर अनुलर ग्रोव्स रिक्टेंगूलर एरिया सब दिखाए गए है जोग के अंदर चूसर जी सकर कहते हैं दो होते हैं एक अगर चूसर एंटीर सकर और पच्चूसर पोस्टीर सकर अगर चूसर इसे सपेलिक सकर भी कहते हैं जो प्रोस्टोमियम और सरीर के अगले तीन खंडों से बना होता है इसकी स्ट्रेक चंडाकार होती है इसमें नीचे की और को एक पहला जैसी समान सनचना अवतल परकार की होती है जिसे प्रिवरल चेंबर कहते हैं इसी के आधार पर माउट इस्तित होता है तो पहले इस तीन सेग्मेंटों से मिलकर बना होता है इसे एंटियर सकर कहते हैं नैस्ट पोस्टीर सकाज पच्चू सक कहते हैं यह भी एक वर्ताकार प्रता अत्यांत पेश से डिस्ट नुमा स्ट्रेक्चर होती है जिसे पच्चू सक या पोस्टीर सकर कहते हैं यह एनल सकर भी कहते हैं यह भी नीचे के और दिश्ट रहता है दिखाई देता है इसकी स्ट्रेक्चर सरी के आंतिम 27-33 लास्ट के सेवन सेग्मेंट के कंप्लीट संगलन से इसका निर्मान होता है जो की एक गोल संकेंदिर्ट रिंग में वह उस्तित रहता है कंसेंट्रेंट रिंग में अरेज्मेंट रहता है दोनों सकर का कार्यमुक्य रूप से एनेमल को चिपकाना तदा गमन में साहिता परदान करता है तता एंट्रे सकर फेडिंग में भी साहिता करता है अगर मों को इन गंड करने में भी कि किर्या में भी साहिता परदान करता है एक्स्टरनल अपर्चर मांट एक सक्त्रा नेरो टाइप का तता एक तिरी आर्डेज छिद्र होता है जो अगर चूसक के पिरी औरल चेंबर के केंदर में खुलता है एनस एक छोटा पोर होता है जो 26 खंड के मध्य प्रस्ट में पोस्टियर सकर के आधार बाग पर खुलता है नेफिडिया पोर इस सेवंटिन पियर होते हैं सत्रा जोड़ी होते हैं जो नेफिडिया पोर के द्वारा बार खुलते हैं जो चटे से 22 खंड में परते के अंतिम रिंग पर अधर तल में एक जोड़ी नेफिडिया पोर होते हैं नेश्ट मेल जेनिटर परचर यह भी एक मिड़वे इंट्रेल पोर होता है जो दस्वे खंड के दूसरे और तीसरे रिंग के मद्दे की गरोव में अधरवाग परिस्तित होता है कभी कभी इस पोर से एक दागे नुमा संद्चना निकलते से पैनिस कहते हैं जो भार निकला देखा जाता है कि अधियर जेनिटर परचर पोर भी कहते हैं मादाजन शितर कि यह ग्यारव खंड में पाए जाता है जो दूसरे और तीस रिंग के मद्दे अधरवाग परिस्तित होता है नेश्ट शरीर के भाग बोडी डिवजन जोंक के सरीर को साइंटिस्टों ने चबागों में विवाज़त किया है पहला सेग्मेंटेशन है सेपेलिक रिजन सेपेलिक पार्ट इस भाग में पहले पांच खंड होते हैं जिसे अकुलर सेग्मेंट भी कहते हैं इस भाग में प्रोस्टोमियम एंटिर सकर माउथ तता आईज उपस्तित होते हैं नेफ्येड एपोर्श में नहीं पाए जाते हैं तो इसका पहला तता दूसरा सेग्मेंट यूनि एनुलर होता है एक वल्ले वाला होता है तता तीसरा सेग्मेंट बाइ एनुलेट दो रिंग वाला तता छोता और पाचवा सेग्मेंट ट्राइ एनुलेट तीन रिंग वाले होते हैं इन में से पहले तीन सेग्मेंट प्रोस्टोमियम के साथ मिलकर अपर लिप का निर्मान करता है जिसे उप्रियोस्ट कहते हैं मैस्ट प्रिक्लाइटेलर रिजन यह क्लाइटेलम से पहले वाले सेग्मेंट होते हैं इसको प्रिक्लाइटेलर रिजन भी कहते हैं जो चटे साथ और आठ वे खंडों में पाई जाते हैं और इस तीन खंडों से मिलकर बना होता है इस बाग के सभी खंडों में नेफ्रेडिया पोर होते हैं और इन तीन खंडों में से चटा खंड ट्राइ एनुलेट होता है तीन रिंग वाला होता है तता से सेवन और एट सेग्मेंट में परते खंड में पांच वल्ले पाए जाते हैं जो कम्प्लीट सेग्मेंट कर लाता है नेश्ट कलाइटेला रिजन जो नवी दस्वर ग्यार्वे खंड में पाए जाता है और इस भाग की बित्ती अत्ती गरंथिल होती है और इसमें नेफ्रेडिया पोर पी पाए जाते हैं प्रूडूनेरिया में कैंचो की तरह इस्ताइक लाइटेलम नहीं होता परन्तु प्रोडक्शन टाइम जननकाल में इस पार्ट इस भाग के चारों और एक इस्ताइक लाइटेलम का निर्मान होता है तरह मेल एंड फिमेल जेंटेल अप परचार जो दसवे तक ग्यारवे खंडों के मद्धे अधर बाग पर इस्तित होते हैं कि और इस बाग के सभी सेग्मेंट कि पंचुवल होते हैं कि पांच रिंग पाई जाती है और यह सभी सेग्मेंट टिपिकल सेग्मेंट या कंप्लीट सेग्मेंट कहलाते हैं इसे मद्धे बाग क्याते हैं यह बारवे से 22 खंड तक पाई जाता है तोटल जारा खंडों से मिलकर बना होता है यह सबसे बड़ा पार्ट होता है और इस भाग के सभी सेग्मेंट पंच वल्ले होते हैं यह कंप्लीट सेग्मेंट होते हैं इसमें एफिडे पोर पाई जाते हैं इसके अलावा कोई पोर्जी सम्च्राइं नहीं पाई जाती है इसके अंतरगा 23 से 26 हुए कुल चार खंड होते हैं और इन खंडों में नेफिडे पोर भी नहीं पाई जाते हैं कि इन में से 23 खंड ट्राइ एनुलेट तीन रिंग वाला होता है और तीनों खंड बाई एनुलेट होते हैं दो रिंग वाले होते हैं इस प्रकार यह चारों सेग्मेंट इन कंप्लीट कहलाते हैं चता 26 खंड के मद्य प्रस्ट भाग पर एक पोर पाई जाता है जिसे एनल अपर्चर भी कहते हैं जिसमें एनस खुलता है लाश्ट पोस्टीर सकर इसे पच्चू सक कहते हैं पिछले साथ सेग्मेंटों से मिलका बना होता है यह 27 से 33 खंड तक कुल साथ खंडों का बना होता है इसके सभी सेग्मेंट कंसंट्रेट सन के इंदिर रिंगों में अरिजमेंट रहते हैं और परते खंड के उले एक रिंग से निरुप्पित होते हैं इस परकार इनके सेग्मेंट भी इनकंप्लेट होते हैं पुछात तुर इसके साथ ही आज का है टोपिक का एंड होता है धन्यवाद